Hello everyone, welcome to Gyan Achievers. How are you? I hope you all are doing well. Now we start mean deviation. बच्चे mean Deviation का अदर नेम है वो क्या है? एवरेज डेविएशन। ठीक है, आई होप आपने क्वार्टाइल डेविएशन को पूरा कंप्लीटली अंडरस्टैंड कर लिया होगा और कोई भी इशू भी नहीं रहा होगा। तो so we start mean deviation और एवरेज डेविएशन। बच्चे mean Deviation क्यों हुआ? सबसे पहले मैं आपसे एवरेज की बात करती हूँ। जब हम एवरेज निकालते हैं तो एवरेज क्या करता है, एक सिंगल वैल्यू को गिवन कर देते हैं। मान लीजिए five six seven nine four, और इस वैल्यू से मान लीजिए मीन इसका निकला है टेन, जस्ट एन एग्जांपल ले रही हूँ, एज्यूम कर रही हूँ। तो ये जो टेन है, ये टेन क्या कर रहा है, इस सारी की सारी वैल्यूज को रिप्रेजेंट कर रहा है। इट मीन्स बट ये क्या है, फाइव से बहुत डिफरेंट है, सिक्स से भी डिफरेंट है, सेवन से भी डिफरेंट। तो आपने ये बोल दिया कि ये जो टेन है वो होल वैल्यूज को रिप्रेजेंट कर रहा है। या मैं ये कहती हूँ कि आपकी क्लास में स्टूडेंट्स हैं, एक स्टूडेंट्स के तो हंड्रेड में से जीरो मार्क्स भी आ गए, और एक स्टूडेंट्स के हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन भी, और एक के हंड्रेड भी आ गए, और एक के सिक्सटी सिक्स आए हैं, एक के थर्टी थ्री आए हैं, एक के ट्वेंटी टू आए हैं। और जब आप इसकी एवरेज निकालते हो तो निकाल लेते हैं नाइन टेन फिफ्टीन ट्वेंटी और टू ट्वेंटी हो गया, टू ट्वेंटी बाई सिक्स कर दे, यस, तो कितना आया, नियर अबाउट थर्टी सिक्स पॉइंट सेवन आया। तो आपने इस थर्टी सिक्स पॉइंट सेवन को रिप्रेजेंट किया है, बट बच्चे क्या थर्टी सिक्स पॉइंट सेवन इस सभी वैल्यूज को रिप्रेजेंट कर रहा है? जिसके जीरो मार्क्स आए आपने उसको भी एवरेज थर्टी सिक्स पॉइंट सेवन दे दिया, जिसके हंड्रेड मार्क्स आए आपने उसको भी थर्टी सिक्स। तो क्या जिसके हंड्रेड मार्क्स आए और जिसकी जीरो वैल्यू है वो दोनों वैल्यू सेम है? वो उसने टॉप किया है, वो फेल हो गया है, फिर भी आप उसको मीन एवरेज के थ्रू थर्टी सिक्स पॉइंट सेवन जो है उसका रिप्रेजेंट कर रहे हो। तो एक तरह से देखा जाए तो प्रैक्टिकली ये क्या है, it's not fair. So we start mean deviation. बच्चे mean Deviation क्या होता है? मीन का मीन, इसको हम बोल सकते हैं कि मीन का मीन निकाल देते हैं, इसको हम नेम दे देते हैं mean Deviation. अब इसके अंदर क्या करेंगे कि सबसे पहले हम किसी भी वैल्यू की एवरेज वैल्यू निकालते हैं। एवरेज वैल्यू निकालने के बाद फिर हम उसका डेविएशन निकालते हैं, फिर उसके बाद दोबारा से हम उसका मीन निकालते हैं। तो जैसे कि हमने कहा कि वैल्यू मैं आपको बोलती हूँ कि किसी वैल्यू से हमने मीन निकाल लिया, मीन से फिर हमने डेविएशन निकाल लिया, और फिर हम दोबारा से डेविएशन से क्या निकाल रहे हैं, मीन निकाल रहे हैं। तो आप एक तरह से बोल सकते हो कि मैम मीन का दोबारा से हम मीन निकाल रहे हैं, तो ये चीज क्या बन जाती है, Mean Deviation, या हम बोल सकते हैं एवरेज डेविएशन। क्लियर हुआ आपको? और सबसे अच्छा पॉइंट, एक पॉइंट और बता देती हूँ, इसको मैड भी बोल सकते हैं। अब मैड का मीनिंग क्या है? Mean absolute deviation, mean absolute deviation. तो इससे आपको एक बात तो पता चल गई कि ये क्या है, एब्सोल्यूट है। एब्सोल्यूट के अंदर क्या होता है, ये मैथ्स की टर्म है, इसका मतलब क्या है, इसमें बार डाल दिया, it means अगर माइनस में फोर है तो इस बार की हेल्प से ये क्या हो जाएगा, ये माइनस प्लस के साइंस को इग्नोर करके सीधा क्या डाल देता है, उसकी वैल्यू को फोर डाल देता है। It means वो साइंस को इग्नोर करता है। इसका मतलब ये हो गया कि it is a absolute term, कि अगर आपकी माइनस में नाइन है, जब आप इस पे बार लगा देते हो तो ये क्या बन जाता है आपका, नाइन बन जाता है। क्लियर हो गया है? It means it is a mean absolute deviation. Please NET के जो स्टूडेंट्स हैं, HTET commerce के जो स्टूडेंट्स हैं, वो इस पॉइंट्स को कंसीडर कर लीजिए कि मैड क्या होता है Mean Deviation में, मीन एब्सोल्यूट डेविएशन। क्लियर है स्टूडेंट्स? एक सबसे बड़ी पॉजिटिव पॉइंट्स ये है कि जो Mean Deviation है उसको हम मीन की हेल्प से भी निकाल सकते हैं, मॉड की हेल्प से भी और median की हेल्प से भी। वो हमें क्वेश्चन के अंदर स्पेसिफाई किया होता है कि आपने मीन, मॉड या median किस टर्म से निकालना है, फिर हम उसी के अकॉर्डिंग वैल्यूज को सॉल्व करते हैं। ठीक है, और अब सेम वही है कि इंडिविजुअल सीरीज, डिस्क्रीट सीरीज और कॉन्टिन्यूस सीरीज की हेल्प से हमने Mean Deviation को कैलकुलेट करना सीखना है। तो I hope theoretical point में बस इतना सा ही पॉइंट था। अब मैं आपको इसका एक फॉर्मूला बता देती हूँ। फॉर्मूला क्या है Mean Deviation का? Summation of dx divide by n, simple सा फॉर्मूला है। ठीक है, अब ये डेविएशन जो है वो deviation with the help of mean भी हो सकता है, मॉड भी हो सकता है और median भी हो सकता है। तो फिर ma'am coefficient of quartile, coefficient of mean deviation कैसे कैलकुलेट करेंगे? जो यहाँ से वैल्यू आएगी Mean Deviation अपॉन में जिसकी भी हेल्प से निकाला आपने, अगर मीन की हेल्प से निकाला है तो यहाँ पे मीन डाल दीजिए, मॉड की हेल्प से डाला है तो मॉड डाल दो, और median की हेल्प से डाला है तो median डाल दो। क्लियर हो गया कि जो जिससे भी आपने इस Mean Deviation, इस डेविएशंस को कैलकुलेट किया with the help of mean, median और मॉड, ठीक है, आपने सिर्फ उसी की ही स्पेसिफिक वैल्यू को यहाँ पे डिनोमिनेटर में लिख देना है। क्लियर है स्टूडेंट? अब मैं आपको एग्जाम्पल्स की हेल्प से ये क्वेश्चन समझाती हूँ, उससे आपको और इजीली क्लियर होगा। तो सबसे पहले हम लेके चलते हैं इंडिविजुअल सीरीज। इंडिविजुअल सीरीज के अंदर आपको क्वेश्चन गिवन है, find mean deviation and its coefficient from median as an average from the following data. तो बच्चे आपको x गिवन है 5, 6, 8, 10, 12, 12, 10, 12, 12, 15। क्लियर है? अब हमने सबसे पहले इसका क्या करना है, Mean Deviation निकालना है। तो with the help of median बोला है बच्चे, median का फॉर्मूला क्या होता है इंडिविजुअल सीरीज के अंदर, n plus one by two. सबसे पहले हम ये चेक कर लें कि ये असेंडिंग या डिसेंडिंग के अंदर है। Yes, it is already given in ascending order. So we calculate n plus one by two. What is the nth term? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 plus 1 by 2 कितना हो गया, 8 by 2, it means 4। तो कौन सी टर्म हो गई है हमारी, फोर्थ टर्म। फोर्थ टर्म चेक कर लो, 1 2 3 4। तो अपना median क्या आ गया है, 10 आ गया है। तो अब हम median की हेल्प से डेविएशंस को कैलकुलेट करेंगे। सो median यहाँ पे आप लिख लीजिए, median is equal to 10। अब डेविएशन कैसे निकालना है, डेविएशन की वैल्यू होगी x माइनस median. ये एब्सोल्यूट टर्म में है तो माइनस के साइंस को इग्नोर करना है। तो 5 माइनस 10 माइनस 5, 6 माइनस 10 माइनस का 4, 8 माइनस 10 माइनस का 2। मैं सिर्फ माइनस के साइंस इसलिए शो कर रही हूँ कि आपको एक बार कर हेल्पफुल हो जाए और उसके बाद मैंने आपका प्लस के अंदर ही सारा आंसर करना है। फिर 10 माइनस 10 0, 12 माइनस 10 2, 12 माइनस 10 2, 15 माइनस 10 3, सॉरी 15 माइनस 10 5। ठीक है, अब इसको कैलकुलेट करोगे तो आपका ये वैल्यूज आ जाएगी 20। इट मीन्स अब यहाँ पे ये सारे क्या हो गए प्लस के, 5 और 4 9, 9 2 11, 11 और 2 13, 13 और 2 14, 14 और 5 तो 19 होता है।
नहीं ठीक है, फाइव और फाइव टेन, टू फोर सिक्स, सिक्स और फोर टेन, टेन प्लस टेन ट्वेंटी। तो समीशन ऑफ डी एक्स की वैल्यू आ गई है हमारे पास ट्वेंटी। क्लियर हो गया है। अब तो कुछ है ही नहीं, फॉर्मूला ही तो कैलकुलेट करना है। तो Mean Deviation का फॉर्मूला क्या होता है, summation of D x twenty upon में एन, एन कितना था सेवन, इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, ट्वेंटी अपॉन में सेवन की वैल्यू आ जाएगी टू पॉइंट एट सिक्स। उसी तरह से सेम अब हमने निकालना है साथ के साथ कॉफिशिएंट ऑफ Mean Deviation. तो कॉफिशिएंट ऑफ Mean Deviation का फॉर्मूला होता है हमारे पास Mean Deviation जो वैल्यू आई है टू पॉइंट एट सिक्स, और हमने किसकी हेल्प से निकाला था, median की हेल्प से। तो median कितना है हमारे पास टेन है, तो सॉल्व कर लीजिएगा कितना आ जाएगा twenty eight point, sorry point zero है ना, तो पॉइंट से इधर शिफ्ट हो जाएगा zero point two eight six. So simple, clear हो गया आपको median की हेल्प से Mean Deviation को निकालना। अब हम इसी तरह से सेम इसको निकालते हैं मीन की हेल्प से। ये तो median की हेल्प से निकाल के दिखाया, सेम यही वैल्यू लेके चलते हैं और मीन की हेल्प से हम निकालते हैं। ठीक है, आपको फिर क्लियर हो जाएगा कि मीन, median और मॉड की हेल्प से क्वेश्चन को सॉल्व करना। तो यहाँ पे ये क्या आ गया है टेन। हाँ जी, इसका टोटलिंग आ गया है हमारे पास सिक्सटी एट, समीशन ऑफ एक्स है। अब बताइए आप मीन का, जो हमारे न्यू व्यूअर्स हैं प्लीज मीन मॉड median की क्लासेस में ऑलरेडी हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं, इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगी, आप उस लिंक से डायरेक्ट जा सकते हैं हमारी वीडियोस पे। तो उसके अंदर मैंने आपको मीन, median एंड मॉड बहुत डीपली और बहुत अंडरस्टैंडिंग वे से समझाया है, तो प्लीज आप उसको चेक कीजिए। तो मीन का फॉर्मूला है समीशन ऑफ एक्स अपॉन में एन। बच्चे समीशन ऑफ एक्स कितना है सिक्सटी एट, सिक्सटी एट अपॉन में सेवन, तो कितना हो जाएगा सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, नाइन पॉइंट सेवन समथिंग आ जाएगा, ये आ जाएगा, यस नाइन पॉइंट सेवन ही आ गया है, मीन हो गया। अब हम निकाल लेते हैं इधर deviation x minus x bar की हेल्प से, और बच्चे एक्स बार कितना है हमारे पास नाइन पॉइंट सेवन है। बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया बट इट्स ओके। फाइव में से नाइन पॉइंट सेवन जब आप माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास फोर पॉइंट सेवन। सिक्स में से नाइन पॉइंट सेवन माइनस करोगे थ्री पॉइंट सेवन, फिर वन पॉइंट सेवन, जीरो पॉइंट थ्री, nine point seven में से जब ट्वेल्व को डिडक्ट करोगे तो कितना आ जाएगा टू पॉइंट थ्री, फिर 2.3 और 15 में से करोगे तो 5.3 आ जाएगा। क्लियर हो गया है। अब डेविएशंस का आप टोटल कर लीजिएगा, डेविएशंस का टोटल आ जाएगा 20.3। ये आ गया हमारा dx। अब तो सिंपल है बिल्कुल, Mean Deviation का हमारे पास फॉर्मूला क्या है, समीशन ऑफ डेविएशंस अपॉन में n। तो बच्चे डेविएशंस क्या है हमारे पास, 20.3 अपॉन में n कितना है, 7 है, तो 7 से आप सॉल्व कर लीजिए, 2.9 आ गया है। और फिर कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation भी निकाल लेते हैं साथ के साथ। कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation का फॉर्मूला क्या होता है, Mean Deviation अपॉन में, इधर हमने कैसे किसकी हेल्प से किया है, मीन की हेल्प से, तो हम यहाँ पे लिख देंगे मीन। तो Mean Deviation हो गया 2.9 और मीन की वैल्यू है हमारी 9.7। तो आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ये वैल्यू आ जाएगी 0.2989। क्लियर हो गया है। ये हमने किया है mean deviation with the help of mean. Okay, अब हम करते हैं mode, mean deviation with the help of mode. हाँ जी बच्चे, इंस्पेक्शन मेथड से चेक कीजिए कि इसके अंदर मॉड कितना आएगा, बताओ मुझे। इंस्पेक्शन मेथड से देखो कि कितनी बार कौन सी वैल्यू रिपीट हो रही है और उसके हेल्प से हम मॉड को कैलकुलेट कर लेते हैं। I hope mod निकलेगा हमारा 12, क्योंकि इंस्पेक्शन मेथड से सिर्फ 12 ही है जो 2 बार आ रहा है, तो इसलिए हम मॉड की वैल्यू क्या कर देंगे, 12। तो dx निकाल लेते हैं, 5 माइनस 12 कितना हुआ, माइनस का 7, प्लस ही हो जाएगा क्योंकि एब्सोल्यूट है। फिर 6 4 2 0 0 3, अब इसको कैलकुलेट कर लो, 6 और 4 10, 10 और 7 17, 19 और 20 21 22। तो अपने पास जो डेविएशंस की वैल्यू है वो कितनी आ गई है, 22। तो अब हम Mean Deviation निकाल लेते हैं, वही सेम, समीशन ऑफ डेविएशंस अपॉन में मॉड। मॉड कितना है हमारा, जेड। तो समीशन ऑफ डेविएशंस कितना हो गया, 22 डिवाइड बाय 12। इसको सॉल्व कर लीजिएगा, 12 वन जा, या हम थोड़ा 11 और 6 हो गया। अब कर लेते हैं इसको सॉल्व, कितना हो गया, 1.9 आएगा अप्रोक्सीमेट, ठीक है। नहीं, ये 22 बाई मॉड की वैल्यू इधर इन्होंने हाँ 1.9 आ जाएगा, ठीक है, यस। अब हम निकालते हैं with the help of coefficient of quartile, coefficient of mean deviation, वो कितना है, Mean Deviation की वैल्यू अपॉन में मॉड की वैल्यू। तो बच्चे सॉल्व कर लीजिएगा, 1.9 डिवाइड बाय 12, जो भी वैल्यू आ जाएगी वो हमारी हो जाएगी कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation. तो ये मैंने आपको mean deviation in individual series with the help of mean, median and mode, हमने ये तीनों कैलकुलेट कर लिए हैं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो कि मीन की हेल्प से कैसे सॉल्व होगा, median की हेल्प से या मॉड की हेल्प से। क्लियर है स्टूडेंट्स, ये वाला मॉड की हेल्प से Mean Deviation. अब हम बात करते हैं डिस्क्रीट सीरीज की। डिस्क्रीट सीरीज के अंदर हमारे पास टू वैल्यूज गिवन होती है, एक एक्स होती है और एक एफ गिवन होती है। तो हम सॉल्व करते हैं compute mean deviation and its coefficient from the following data. बच्चे आपको अब इसके अंदर कुछ भी नहीं गिवन है कि आपने किसकी हेल्प से निकालना है, तो जो आपका मन करे उसकी हेल्प से आप सॉल्व कर सकते हो। तो लेट्स स्टार्ट। एक्स की वैल्यू है 10, 11, 12, 14 एंड 17 और अपने को एफ गिवन है 3, 5, 8, 5, 4। ओके, अब हमने किसकी हेल्प से निकालना है, मान लीजिए हम median की हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो median के लिए हमें क्या चाहिए, सी एफ चाहिए। सी एफ हमें वैसे ही सेम 3, 3 प्लस 5 8, 8 और 8 16, 16 और 5, 16 और 5 21, 21 और 4 25। अब हम ये भी टोटल कर लें कि टोटल में कितना आता है। यस, 25 ही आ रहा है। तो हमारे पास एफ का टोटल भी हो गया है 25। अब median की हेल्प से हमने निकालना है। डिस्क्रीट सीरीज के अंदर फॉर्मूला क्या होता है, n प्लस वन बाय टू हो जाता है। एन है हमारे पास 25, तो 25 प्लस वन बाई टू कितना हो गया, 26 बाई टू कितना हो गया है, 13। 13 हमारे पास median आ गया है। अब हम डेविएशंस निकाल लेते हैं with the help of median. Median यहाँ पे कितना है हमारा, x माइनस थर्टीन, तो क्या हो जाएगा, 10 माइनस थर्टीन की हेल्प से हम median को निकाल लेंगे।
यस और नो? ओ सो सॉरी, यहाँ पे अब 13 तो हमारे पास आइटम आई है ना बच्चे, थर्टींथ आइटम है। अब हम सी एफ में चेक करते हैं, सी एफ में चेक करेंगे तो 8 और 16 के बीच में लाई करती है, 8 और 16 के बीच में लाई करती है, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई है, 12 आ गई है। तो median जो है वो हमारा आ गया यहाँ पे 12। क्लियर है? अब हम सॉल्व कर सकते हैं इसको। median है यहाँ पे हमारा 12, 10 माइनस 12 2, 11 माइनस 12 1, फिर 12 माइनस 12 कितना हो जाएगा 0, 14 माइनस 12 2 और 17 माइनस 12 5। तो इसके अंदर हमने अब इसकी हेल्प से डेविएशंस निकल गए हैं हमारे। अब बच्चे ये हमारा निकल गया dx। अब डिस्क्रीट सीरीज के अंदर कैसे निकालते हैं हम median को, इसके लिए हमें पहले f से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो f dx फिर ही बात बनेगी ना, यस और नो? यस। तो फिर करो इसको सॉल्व। डिस्क्रीट सीरीज के अंदर हमें f dx चाहिए होता है, f है हमारे पास 3 और dx है 2, तो 3 2 जा 6, 5 1 जा 5, 8 को 0 से मल्टीप्लाई करो 0, 5 2 जा 10 और 4 5 जा 20। तो इसको आप जब सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास, 20 प्लस 10 30, 30 और 41 आ गया, यस 41। क्लियर है? अब mean Deviation निकाल लेते हैं। Mean Deviation यहाँ पे कैसे निकलता है, summation of F D X upon में, uh, with the help of median है तो median को निकाल लो, ठीक है, क्लियर है? यस मैम। तो एफ डी एक्स कितना हो गया है 41 अपॉन में median है हमारे पास, median कितना था हमारा डी एक्स के लिए 12 था, आई होप 12 ही था, यस मैम 12 था, तो 12 कर लीजिए, 41 अपॉन में 12 आप जब सॉल्व करोगे तो अपने पास आ जाएगा 1.64। सेम ऐसे ही कॉफिशिएंट निकाल लीजिए, कॉफिशिएंट ऑफ Mean Deviation कितनी वैल्यू है, आंसर कितना आया 1.64, 1.64 अपॉन में 12 की हेल्प से जब आप इसको सॉल्व करोगे तो 0 पॉइंट समथिंग के अंदर इसकी वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है आप लोगों को? I hope आपको यहाँ पे ये भी कंफ्यूजन हो सकती है कि मैम यहाँ पे summation of F D X क्यों आया है।
तो आपने median जब निकाला था डिस्क्रीट सीरीज के अंदर, वहां पे तो क्या था, सिंगल सिंगल वैल्यू थी, इंडिविजुअल सीरीज के अंदर तो सिंगल टर्म थी, तो हमने निकाल दिया था समेशन ऑफ डी एक्स। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, डिस्क्रीट है, एक्स भी है और एफ भी है, तो फिर हमें यहाँ पे जब मीन निकालेंगे, जो मी एक तरह से Mean Deviation क्या है, ये मीन ही है, तो मीन निकालते हैं तो हमें यहाँ पे वैल्यू चाहिए होती है summation of F D X. Continuous में क्या हो जाती है, एम हो जाता है एफ की जगह, ठीक है, एफ डी एम हो जाता है, सॉरी एक्स की जगह पे एम आ जाएगा क्योंकि हम उसमें से मिड वैल्यूज की हेल्प से उसको सॉल्व करेंगे। क्लियर है आपको? ये हो गया हमारी डिस्क्रीट सीरीज की question with the help of median. अब इसी तरह से आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए कि मीन से और कॉन्टिन्यू मीन से और आपका मॉड से कैलकुलेट करके देखिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। और अगर नहीं सॉल्व होते हैं तो प्लीज आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर मैसेज कीजिएगा, मैं आपको एक क्वेश्चन करके दिखा दूंगी, ठीक है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन देती हूँ कॉन्टिन्यूस सीरीज का। From the following data compute average deviation. कई बार क्वेश्चन के अंदर हमें एवरेज डेविएशन बोल दिया जाता है, Mean Deviation या average deviation is the same thing. Student सिर्फ एवरेज देखते हैं और मीन निकाल देते हैं, बच्चे पीछे का डेविएशन वर्ड भी चेक कीजिए। तो साइज दे रखा है हमें four to eight, four to eight, eight to twelve, twelve to sixteen, sixteen to twenty और ये टिल है ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी एट। अब अपने को एफ सीरीज गिवन है six, ten, twelve, eighteen, eleven, three, eighteen, eleven and three. अब हमें सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, सी एफ और साथ के साथ इसके mid value. Two things compulsory है, तो यस एफ से सी एफ निकाल लेते हैं। सिक्स, सिक्स और टेन सिक्सटीन, फिर ट्वेंटी एट, फोर्टी सिक्स और फिफ्टी सेवन और थ्री सिक्सटी। इसका टोटलिंग देख लेना, इसका टोटलिंग भी आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी, ठीक है। अब हम निकालते हैं mid value. Mid value four plus eight divide by two, इसी तरह से सॉल्व की है तो एट प्लस फोर कितना हो जाएगा, twelve by two six, twelve plus six eighteen, eighteen divide by two nine, twelve plus sixteen कितना हो गया, सिक्स और टू एट और one two twenty eight by two fourteen, ठीक है।
फोर्टीन हो गया। इसी तरह से कर लो आप 18, 22 एंड 24 और 28 का जब एडिशन करोगे तो कितना आ जाएगा, 26। क्लियर हो गया। यहाँ पे अपने को एफ भी मिल गया और एम भी मिल गया। पहले हमें ये एक्स होता था और इस एक्स की हेल्प से ही हम क्या निकाल लेते थे, डेविएशंस निकाल लेते थे। लेकिन अब की बार हमें एक्स गिवन नहीं है, हमें ये क्या गिवन है, एम है। ठीक है, अब हम क्या निकालते हैं, सबसे पहले median की हेल्प से निकालें। बच्चे मैं आपको median की हेल्प से सॉल्व करवा रही हूँ, आप मीन और मॉड की हेल्प से Mean Deviation या एवरेज डेविएशन को कैलकुलेट खुद करना। तो अपन हम यहाँ करते हैं median. Median जब कॉन्टिन्यूस सीरीज होती है तो हमारा फॉर्मूला बन जाता है n by two. N by two mean sixty by two कितना हो गया, थर्टी। थर्टी सी एफ में देख लीजिए कहाँ लाई करेगा थर्टी, थर्टीएथ आइटम आ गई है ना, तो सी एफ में कहाँ लाई करेगी, सी एफ में लाई करेगी यहाँ पे। तो इसके साथ हम लेके चलते हैं। सबसे पहले फॉर्मूला बन जाएगा lower limit plus n by two minus C F upon में एफ इंटू में आई। तो लोअर लिमिट ले लिया हमने सिक्सटीन, एन बाई टू कितना है थर्टी, और सी एफ क्या है इसके ऊपर वाली वैल्यू मीन्स ट्वेंटी एट अपॉन में एफ, एफ क्या है इस लाइन के मिड लोअर वैल्यू लेके चलते हैं एटीन, और आई कितना लेके चलेंगे सिक्सटीन और ट्वेंटी का डिफरेंस कितना हो जाएगा फोर। बच्चे इसको सॉल्व कर लेना, sixteen thirty minus twenty eight two upon में एटीन इंटू में फोर। इसको आप सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा सिक्सटीन पॉइंट फोर, सिक्सटीन पॉइंट फोर। ये हमारी वैल्यू आ गई है median की। अब median निकालना है, डेविएशन निकालना है। यहाँ पे डेविएशन कैसे निकलेगा, पहले तो हम करते थे x माइनस median, लेकिन x को तो हमने चेंज करके क्या कर दिया, m कर दिया, तो यहाँ पे आ जाएगा m माइनस median. Median कितना है हमारा यहाँ पे सिक्सटीन पॉइंट फोर। तो सॉल्व करो सिक्स माइनस सिक्सटीन पॉइंट फोर, जब सिक्स में से सिक्सटीन पॉइंट फोर माइनस करोगे तो टेन पॉइंट फोर, नाइन सिक्सटीन में से करो तो कितना आ जाएगा सेवन पॉइंट फोर, फिर आ जाएगा टू पॉइंट फोर, और फिर एटीन में से जब सिक्सटीन पॉइंट फोर को डिडक्ट करोगे तो one point six, five point six, nine point six. Clear हो गया यहाँ पे, ये हमारे निकल गए डेविएशन। अब हम निकालते हैं Mean Deviation. कैसे निकालेंगे, एफ डी एम चाहिए अब हमें, ठीक है। मैं बच्चे median की वैल्यू सिक्सटीन पॉइंट फोर है, ये हम एज इट इज रहने देते हैं और इसको मैं डिलीट कर देती हूँ, इरेज कर देती हूँ।
तो अब हमें चाहिए यहाँ से एफ हो गया और ये हमारे पास डी एक्स हो गया, तो एफ डी एक्स। 6 को जब आप 10.4 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, आप इसको प्लीज कैलकुलेट कर लीजिएगा, मैं सीधा लिख देती हूँ 62.4, 64.0, 28.8, 1.6 को जब 18 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, आ, 28.8, फिर 61.8, 9.6 को जब आप 3 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना है 28.8। बच्चे इसका टोटलिंग हो जाएगा 274.4। ठीक है, मैं कैलकुलेशन के अंदर टाइम नहीं लगा रही हूँ बिकॉज इससे वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी बन जाती है, तो प्लीज़ ये जो मल्टीप्लिकेशन है आई होप वो आप सबको आती है और Bcom में कैलकुलेटर्स भी यूज हो सकते हैं, तो with the help of calculator आप ये मल्टीप्लिकेशन खुद कर लीजिएगा और टोटलिंग भी खुद कर लीजिएगा। ठीक है, Mean Deviation फॉर्मूला क्या बन जाएगा, summation of F D X upon में median. तो summation of F D X क्या हो गया 274.4 और median की वैल्यू हो गई है 16.4। तो इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास आ जाएगी वैल्यू 4.57। ये हमारे पास आ गया है median. अब हमें चाहिए coefficient of mean deviation. Coefficient of mean deviation निकालने के लिए जो हमारे पास Mean Deviation की वैल्यू आई थी, Mean Deviation कितना आया था 4.57, और with the help of median हमने किया था, median की वैल्यू थी 16.4। तो इसको जब सॉल्व करोगे तो जो आपके पास वैल्यू आएगी उस वैल्यू की हेल्प से हमारे पास आ जाएगा कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation. इसकी वैल्यू हमें गिवन है 0.2786, 0.2786। तो स्टूडेंट्स ये हमारे पास था mean deviation with the help of individual, discrete and continuous. मैंने आपको इंडिविजुअल सीरीज में मीन, मॉड और median तीनों की हेल्प से कैलकुलेट करना सिखा दिया, लेकिन डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूस में मैंने आपको सिर्फ median की हेल्प से कैलकुलेट करना सिखाया है। प्लीज आप मीन और मॉड की हेल्प से खुद कैलकुलेट कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर मैसेज कीजिए कि क्या आपके क्वेश्चन सही जा रहे हैं, क्या आपको क्लियर समझ आ गया। अगर नहीं आया तो प्लीज मुझे आप मेंशन कीजिए, मैं आपको एक न्यू वीडियो के अंदर सिर्फ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की, अ, वीडियो बना के शो, अ, समझा दूंगी। ठीक है, सो आज के लिए इनफ इतना ही है। Thank you so much, have a nice day, God bless you and please like, subscribe and share my channel. Stay blessed.